नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। बात करेंगे दो स्टॉक्स के बारे में। कल के दिन अच्छी तेजी बनते हुए देखने को मिली और मार्केट ऊपर इस तरह से कल की डेट में काफ़ी करेक्ट भी हुआ, लेकिन ये स्टॉक काफ़ी अच्छे लेवल को संभालते हुए देखने को मिले, स्टरलाइट टेक और bpcl. आगे बढ़ने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, आपसे चैनल पर नए आए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। तो देखिए निफ्टी फिफ्टी का मैंने पाँच मिनट का चार्ट ओपन किया है। ये कल का दिन आप यहाँ से यहाँ तक देख रहे हैं और लगातार स्टॉक I mean index में यहाँ गिरावट देखने को मिली। सत्रह चार सौ के पास संभलने का थोड़ा ट्राई किया, लेकिन फिर से ब्रेकडाउन मिला और लगातार गिरावट जो है कंटिन्यू मिली। उसके बाद भी स्टरलाइट टेक और bpcl ने जो लेवल लेवल्स को होल्ड किया वो वाकई एक कमाल इसको कह सकते हैं। मैं अभी आप दोनों के चार्ट्स अलग अलग दिखाऊंगा। तो देखिए जहाँ तक स्टरलाइट टेक का सवाल है, कंपनी जो है basically network networking internet technology से जुड़ी हुई है। फाइव जी रोल आउट का भी काम ऑलरेडी स्टार्ट कर चुके हैं। कई महीनों पहले इन्होंने अनाउंसमेंट किए थे और कई चीज़ें सामने आई थी, तब ये स्टॉक बहुत फोकस में बना था, लेकिन फिलहाल थोड़ा सा गिरते हुए देखने को मिला। लेकिन अगेन अब यहाँ अपसाइड लेते हुए देखने को मिल रहा है। तीन सौ अगला टारगेट यहाँ एक्सपेक्ट करेंगे, करीब साढ़े पाँच सौ की बढ़त यहाँ देखने को मिली। बाय और होल्ड दोनों यहाँ रिकमेंडेड है। अगर कमेंट करके बताइएगा आपने ये ले रखे हैं तो। देखिए डेली चार्ट पे चलने से पहले एक बार कंपनी की फाइनेंशियल डेटा देख लेते हैं। मार्केट के अभी ग्यारह तीन सौ तीस करोड़ की काफ़ी अच्छी है। बुक वैल्यू देखेंगे बावन के आसपास, साढ़े पाँच का पी बी का रेशो चल रहा है, प्राइस टू बुक का रेशो। इस लिहाज से स्टॉक थोड़ा सा आपको महंगा दिख सकता है। अदरवाइज यहाँ देखेंगे इसका स्टॉक का पी छब्बीस का है और सेक्टर का पी अभी भी साढ़े इकतालीस के ऊपर है। इस लिहाज से वैल्यूएशन वाइज ठीक ठाक कह सकते हैं। फेस वैल्यू दो की है, जो कि एक बार ये स्टॉक स्प्लिट हो चुका है। देखिए रेवेन्यू के मामले में कंपनी काफ़ी अच्छा कारोबार करती है। सितंबर बीस से सितंबर इक्कीस में देखेंगे हल्के हल्के से इनका रेवेन्यू ग्रो होता है, बहुत ज़्यादा कोई उछाल नहीं दिखाते, लेकिन कंसिस्टेंटली आपको अच्छी खासी ग्रोथ दिखेगी। ग्यारह सौ साठ करोड़ के सामने पंद्रह सौ सात करोड़ क्वार्टर ईयरली बेसिस पे, और क्वार्टरली देखेंगे तेरह सौ नौ करोड़ के सामने पंद्रह सौ सात, यहाँ भी आपको जंप देखने को मिलेगी। पिछले पाँच क्वार्टर्स में हाईएस्ट रेवेन्यू कंपनी ने सितंबर दो हज़ार इक्कीस क्यू टू दो हज़ार बाईस में पोस्ट किया है। आने वाले क्वार्टर्स में यहाँ पे और अच्छे नतीजों की आराम से उम्मीद कर सकते हैं। उसके अलावा पैट देखें अगर नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जो कि पचपन करोड़ से लेके आपको यहाँ पे देखने को मिला, जो कि करीब डबल के आसपास ईयरली बेसिस पे एक सौ छह करोड़ और क्वार्टरली भी बढ़त है, जो कि मार्च के हाईएस्ट जो पे किया था कंपनी ने उसके करीब करीब जो है फ्लैट ही देखने को मिल रहा है। देखिए डेली चार्ट मैंने ओपन किया है और डेली चार्ट में आप स्टॉक का काफ़ी अच्छा मोमेंटम अगस्त के महीने तक लगातार देखने को मिला और उसके बाद स्टॉक फिलहाल आपको साइडवेज ही देखने को मिल रहा है। किसी भी स्टॉक के लिए साइडवेज होना, कंसोलिडेट करना बहुत ही अच्छा हेल्दी सिम्टम होता है। स्टॉक अपने बेस को बिल्ड करता है, फिर ब्रेकआउट देता है तो वो ज़्यादा टिकाऊ कहलाता है। अदरवाइज ब्रेकआउट के बाद ब्रेकआउट आएगा तो स्टॉक के गिरने की प्रबल संभावनाएं बनती जाएंगी। अगला टारगेट करीब करीब तीन सौ का आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, जो कि मुझे लगता है आने वाले दिनों में जल्दी ही आना चाहिए। तीन सौ को अगर ब्रेक करके सस्टेन कर पाता है या क्लोजिंग मिल जाए तो फिर तीन सौ दस से लेकर तीन सौ सत्रह अठारह तक की रेंज में स्टॉक जाएगा, जो कि स्टॉक का बावन वीक का हाई भी है। और मंथली चार्ट पे इसके बारे में पहले भी मैंने कई बार बात की, मंथली चार्ट पे अल्टीमेट टारगेट चार सौ का एक्सपेक्ट कर सकते हैं, जिसको आने में कुछ महीने लग सकते हैं। क्यू थ्री के नंबर देखेंगे, अगर अच्छे आते हैं तो फिर चार सौ स्टॉक जल्दी से चेज करते हुए देखने को मिल सकते हैं, जो कि इसका दो हज़ार अट्ठारह और उन्नीस का हाई है।
उसके अलावा बात करें अगर bpcl की, देखिए फ्यूचर्स की बात कर रहे हैं, लेकिन एक ही बात है, फ्यूचर और कैश दोनों करीब करीब एक ही साथ ट्रेड कर रहे हैं, एक ही साथ के आसपास के प्राइस पे ही हैं। तीन सौ छियासठ सड़सठ के आसपास के लो लगाने के बाद स्टॉक वहां से बीस रुपये संभल चुका है और कल की मार्केट के खराब प्रदर्शन के बावजूद भी ये टिका रहा। इसके लिए मैं ये बेहतरीन चीज़ कहूँगा क्योंकि इस स्टॉक को मैं बहुत क्लोज ट्रैक करता हूँ। मेरे पास छब्बीस सौ साठ और दो सौ तीस अलग, ये टोटल उनतीस सौ के आसपास के शेयर होल्ड किए हुए हैं ग्यारह महीनों से। वो मैंने आपको पोर्टफोलियो कई बार अपने वीडियोस में बताया, इसे यहाँ नहीं बता रहा हूँ। खैर, तो इसने बीस रुपये जो संभला नीचे के स्तरों से और मार्केट के खराब प्रदर्शन में भी गिरा नहीं कल की डेट में, ये इसके लिए एक सेंटीमेंट दिखता है जो कि मुझे लगता है चार सौ तक अब ये मूव करने के लिए तैयारी कर रहा है। तो देखिए अब bpcl का डेली चार्ट मैंने ओपन किया है, काफ़ी उतार चढ़ाव है और इस दौरान कंपनी ने पिछले एक साल में काफ़ी डिविडेंड भी दिया है, करीब करीब एट्टी फोर रुपीज़ का दे चुका है, पाँच सोलह अट्ठावन और पाँच इस तरह का जोड़ करके। तो अगला टारगेट डेली चार्ट के हिसाब से करीब करीब चार सौ का बनना चाहिए। यही बाय कॉल भी इनिशिएट हुआ है और होल्ड जिनके लिए जिन्होंने ऊपर के प्राइजेस या नीचे एंट्री बनाई है। मुझे कमेंट करके बताइएगा अगर आपने इसको बाय किया हुआ है, जो भी आपका प्राइस है। और एक चीज़ ध्यान में रखें, चार सौ तक पहुंचते हुए देखने को मिल सकता है आने वाले दिनों में, लेकिन चार सौ को ब्रेक करने में अब की बार जोर आने वाला है क्योंकि काफ़ी लंबे समय बाद स्टॉक जिन स्तरों पर फिसला है, चार्ट तो वीक हो ही चुका है। चार सौ को ब्रेक करके सस्टेन करेगा, चार सौ दस तक जा सकता है, लेकिन चार सौ को ब्रेक करे ऐसी प्रे कर हम कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल के लिए इसको जोर आएगा जब तक कोई बहुत ही बेहतरीन डाइवेस्टमेंट से जुड़ी खबर ना आती। चलिए बात करिए दो स्टॉक के बारे में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा इसको लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद।